अत्याक्ष्ट महोदे, आपने मुझे बोलने कैजाज़त दिया, मैं आपकी अभारी हूँ, भर्थिया, राष्टिया, कांग्रिस की तराथ, मैं नारीशक्ती बंदन अधिनियम दो हजाद देज के समार्तन में करी हुई दूए से बड़ी हुई रसोय से लेकर, रोश्णी से जगमगाती हुई स्टेडियम तक, भारत की स्ट्री का साफर बहुत लंबाद, लेकिन आखिर खार उसने मंजिल को छू लिया है उसने जानूं दिया, उसने परिवार चलाया, उसने पुरुशों के बीच तेज दोर लगाई और असीम भीरच हिसा अकसर खुद को हारते हुए, लेकिन आकरी बाजी में जीते हुए देखा भारत की स्ट्री के वृड़े में महसागर जैसा धीरच है, उसने खुद के साथ कोई बीमानी की शिकायत नहीं की और सिर अपने फैदे के बारे में कभी नहीं सोचा, उसने नदियों की तरह सब की बहाई के लिए काम किया है, और मुश्किल वक्त में इमाले की तरह अदिद रही, स्ट्री के धैर्य का अंदाज लगाना नमुम्किन है, आराम को नहीं पैचानती और तक जाना भी नहीं जानती, हमारे महांदेश की माह है स्ट्री, लेकिन स्ट्री ने हमें सिरत जनम ही नहीं दिया है, अपने अपने आसों, खुन पसीने सीच कर हमें अपने बारे में सोचने लायक, खुद्दिमान और शक्तिशाली भी बनाया है, अध्याक्ष महादे, स्ट्री का महेनत, स्ट्री का गरीमा और स्ट्री के त्याद की पहचान करके ही, हम लोग मनुश्यता की परिक्षमें पास ओ सकते, अजादी के लराई और नए भारत के निर्मान के हर मोर्चे पर श्ट्री पुरुष के साथ कंदे से कंदा मिला कर लरी है, वह उमीदों, अकंचाव, तकलीफों और दार क्रिस्टी के बोज के नीचे नहीं दबी, सरोजनी नाइदू, सुचेता क्रिपलानी, अरुना असाफली, विचै लक्षमी पंडित, राजकुमार अम्रित कौर, और उनके साथ तमाम लाकों लाकों महिलाई से लेकर, आज की तारिक तक श्ट्री ने कतिन समय में हर बार महत्म गांदी, पंडित्वारला नेहू, सरदार पतेर, बाबा सहाब बन बेद कर, और मुलाना आजाद के सपनों को जमीन पर उतार कर दिखाया है। इंदीरा गांदी जी, इंदीरा गांदी जी का व्यक्तित्व इस सिल्सिले में एक बहुती रोशन और जिन्दा मिसाल है। अध्याक्ष्मा होगे, खुद मेरी जिन्दगी का यह बहुत मार्मिक शान हो। पहली दफा स्तान्य निकायों में स्त्री की भगिदारी तैक करने वाला संविधान संशोडन, मेरे जीवन साथी राजीव गांदी जी ही लाए थे, नोने लाए थे जो राज्य सबा में साथ गोतों से गिर गया था। बाद में प्रदानमंत्री पीवी नरसी मराव जी के निफरित्व में कांगरे सरकार ने ही उसे पारिट कराया। आज उसी का नतीज़ा है कि देशबार में देशबार के स्तान्य निकायों के जरिये हमारे पास पंद्रा लाग चुनी हुई महीला नेता है। राजीव गांदी जी का सपना अभी तक आदा ही पूरा हुआ है। इस बिल के पारिट होने के साथ ही वह पूरा होगा। अध्याक्समा होदे, कांग्रेस पार्टी इस बिल का समर्तन करती है। हमें इस बिल के पास होने से कुशी है, मागर इसके साथ साथ एक चिंता भी है। मैं एक सवाल पूछना चाहती हूँ, पीछले तेरा वर्षों से भर्टीयस थ्रियों अस्त्रियां अपनी रजनीटिक जिम्मेदारी का इंतजार कर रही है। और अब उन्हें कुछ वर्ष और इंतजार करने के लिए कहां जा रहा है। कितने वर्ष दो वर्ष, चार वर्ष, छे वर्ष, आत वर्ष, क्या भारत की स्त्रियों, भारत की स्त्रियों के साथ परताव उचीत है। बर्ष राश्टिया कांगर्स की मांग की ये बिल पॉरन आमल में लाय जाए। लेकर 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 इसके साथ की कास्ट सेंसर्स कराकत शेडूल कास्ट शेडूल कास्ट शेडूल जाए। ओबीसीज की महिलाओ के अराक्षन की व्यावस्ता की दिजाए। सरकार को इसे साकार करने के लिए भी जो कदम उठाने की जरूरत है वो उठाने ही चाहिए। अध्याक्ष महोदे श्त्रियों के योगदान की स्विकार करने और उसके प्रती आभार व्याक्ट करना का यह सबसे उचेड समय। इस बिल को लागू करने में और देरी करना भारती स्ट्रियों के साथ घूर नाइंसाफी है। बत्याय राश्टिया कांग्रिस की तरह से मैं आपके द्वारा सरकार से मांग करती हूँ कि नारिशक्ती बंदन अधिनियान दो हजार देश को उसके रास्ते की सारी रुकावतों को दूर करते हुए जल्दी से जल्दी लागू किया जाए। ऐसा ऐसा करना ऐसा करना ना सिरफ जरूरी है बाती संबाब भी है। आपके लाग। आपके लाग।